हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ Aam ki khatti meethi chutney. इसको आप एक साल के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो। बहुत ही इजी रेसिपी है और सबको बेहद ही पसंद आने वाली है। ज़्यादातर लोगों की शिकायत होती है कि आप इसको लॉन्ग टाइम रखते हो ना तो ये ड्राई हो जाती है, सूखी सूखी से हो जाती है। तो आपकी ड्राई ना हो, ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी कि आपकी ड्राई क्यों होती है और आप इस तरह से बनाओगे तो आपकी जो ये चटनी है ये ड्राई नहीं होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको पसंद आए एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक किलो कच्चा आम। ये मैंने वन के जी लिया है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो आप इसकी क्वांटिटी और बढ़ा बढ़ा दीजिए, जितना बना के रखना चाहते हो उतना आप ले सकते हो। मैं ये वन के जी का मेज़रमेंट बता रही हूँ आपको। तो ये मैंने एक किलो कच्चा आम ले लिया है, अच्छे से धो लिया था और इसको मैंने सुखा लिया। अब मैं इसको पील कर रही हूँ, इसका छिलका हटा रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने इसका छिलका है वो हटा लिया है। आम है वो एकदम अच्छा होना चाहिए, दाग नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए, मैंने इसको पील कर लिया और अब मैंने इसको ग्रेट भी कर लिया है। अब हम चलेंगे गैस की तरफ। तो ये मैंने ले ली है कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे अब जो हमने ग्रेट किया था वो आम। एक किलो आम था तो अब हम इसमें डालेंगे एक किलो चीनी। अगर आपके आम खट्टा है, कितना खट्टा है उसके अकॉर्डिंग आपको चीनी डालनी है। मेरा आम है ना ये थोड़ा खट्टा ज़्यादा है, इसलिए मैं इसमें एक किलो चीनी डाल रही हूँ। अगर आपका कम खट्टा है तो आप 800 ग्राम चीनी डाल दीजिएगा। आप पहले जब बनाओ ना तो उससे पहले थोड़ा सा आम को चख लीजिएगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपका आम कितना खट्टा है। तो ये देखिए, इसको मैं अब अच्छे से मिला लूँगी। अभी मैंने फ्लेम है उसको मैंने स्लो कर रखा है। जब ये थोड़ा पानी सा छोड़ देगी तब मैं इसकी फ्लेम हाई कर दूँगी। तो ये देखिए, हमारी चीनी है वो मेल्ट हो चुकी है और अब मैं इसकी फ्लेम है वो हाई कर दूँगी। अभी हम और कुछ मसाला नहीं डाल रहे हैं, बस मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। बाकी का मसाला हम बाद में डालेंगे। अब हम इसको पकने देंगे और इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो हाँ फ्रेंड्स, आपकी जो चटनी है वो ड्राई क्यों बनती है? आप क्या करते हो, जब पकाते हो ना तो पकाते समय इसकी चाशनी है वो आप हार्ड ले लेते हो।
इसमें जब आप पका रहे हो ना तो इसमें थोड़ा पानी सा दिखना चाहिए, चाशनी दिखनी चाहिए। जब आप थोड़ी सी पतली वाली लोगे ना तो आप जब रखोगे, क्योंकि रखने के बाद तो ये ड्राई होगा, लेकिन आप क्या है जब पका रहे हो उसी टाइम पे ही आप इसमें चाशनी कम छोड़ रहे हो और थोड़ी थिक ले रहे हो तो वो रखने के बाद तो और ज़्यादा ड्राई होगा, और जब लॉन्ग टाइम रख रहे हो तो लॉन्ग टाइम तक तो और ड्राई हो जाएगा। तो इसलिए इसको थोड़ा पतला लेना है। वन टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ इसमें कुटी हुई सौंफ, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हींग। हींग का बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है इसमें। हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। इसको चलाते रहना है क्योंकि हमने जो फ्लेम है वो हाई कर रखी है, लेकिन अगर आप मसाला डाल रहे हो ना उस टाइम पे आप थोड़ा फ्लेम है उसको स्लो कर दीजिएगा, नहीं तो नीचे से लग जाएगी। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून कलौंजी। अच्छे से मिला लेंगे। Half tea spoon black salt और वन टीस्पून डाल रही हूँ मैं इसमें नॉर्मल साल्ट, जो हम नॉर्मल यूज करते हैं वो वाला नमक। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी हाफ टी स्पून जीरा, और जीरा डालने के बाद हम इसको एक मिनट और पकाएंगे और ये हमारी चटनी है वो बनकर तैयार हो गई है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हो, इस तरह की होनी चाहिए। मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है, देख रहे हो इस तरह की आप लोगे ना आपकी चटनी है बिल्कुल ड्राई नहीं होगी। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून डाल रही हूँ चाट मसाला। अच्छे से मिला लेंगे। और आपको दिख रहा होगा जब जब मैं इसको चला नहीं रही हूँ ना तो साइड में चीनी वो चाशनी है वो आ रही है, मतलब ऊपर आ रही है, इतनी पतली ली है मैंने। अब आप इसको एक साल के लिए स्टोर करोगे ना फिर भी आपकी चटनी है बिल्कुल ड्राई नहीं होगी, क्योंकि जो हमने इसमें अभी चाशनी है वो पतली ली है, तो ये अब धीरे धीरे जब ठंडा होगा ना, कि ठंडा होने के बाद ये हल्का ड्राई होगा, तो इसलिए आपको चाशनी है वो इतनी पतली लेनी है कि ये ठंडा होने के बाद भी ड्राई ना हो। आप ये देख रहे हो ना, इसी तरह से आपको ये बना के तैयार करना है। और ये एक कोई कंटेनर को सुखा के धूप में सुखा देना है, और जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब उसमें भरकर आप स्टोर करके रख सकते हो। एक साल तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा।